आप सभी, मैं unnati mam आपके अपने computerpur से। तो आज मैं episode number 3 arranging order का लेके आई हूँ, जिसमें आपको आज डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस कराऊंगी। अभी तक आपने alphabetical series, English alphabetical series के अकॉर्डिंग, अ, अरेंज करना सीखा है। अब आपको इनको डिफरेंट टाइप से क्वेश्चंस हैं और इनको डिफरेंट टाइप से करना है, यानी कि इसमें दिए गए शब्द कुछ हैं, उनको एक सार्थक क्रम में लगाना है, यानी कि इनको सेंस से आपको करना है कि कौन सी चीज़ पहले होगी देन कौन से बाद में होगी। तो इनको अरेंज करते हैं। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। इसमें कहा गया है दिए गए शब्दों को सार्थक क्रम में लिखिए। फर्स्ट पढ़ना, सुनना, दूसरा थर्ड लिखना, फोर्थ बोलना। सबसे पहले आपको ऑप्शन दिया गया है A 4213, B 2431, C 2413, D 4321। तो सबसे पहले हम बताइए हम क्या चीज़ करते हैं। कोई बच्चा होता है तो सबसे पहले वो क्या करता है? क्या वो पढ़ना सीख जाता है या लिखने लगता है या बोलता है? तो हमें पता है जब छोटा कोई बच्चा होता है तो सबसे पहले वो सुनना शुरू करता है, जिसे सुनकर वो ऑब्जर्व चीज़ें को करता है। तो सबसे पहले जब वो सुनेगा तो यानी कि हमारा क्या आना चाहिए, ऑप्शन 2 आना चाहिए। सेकेंड वर्ड यानी कि पहले आएगा तो हमारे ए और सी, ए ऑप्शन में फोर्थ नंबर पहले है और डी है, यानी कि ए और डी एलिमिनेट हो जाएंगे। तो हमारे पास ऑप्शन बचे कौन से, बी और सी। तो अब हम आगे चेक करते हैं। पढ़ने के बाद मतलब सुनने के बाद बच्चा क्या करेगा, सुनने के बाद बच्चा क्या करता है, बड़बड़ाना, मतलब बै बै करके इस टाइप के सेंस में वो बोलना स्टार्ट करता है। तो फिर उसके बाद क्या आएगा आपका, बोलना। तो बोलने के बाद क्या करता है, अब बोलने के बाद वो पढ़ना स्टार्ट कर देता है कि लिखना स्टार्ट कर देता है। तो हमें देखा होगा छोटे बच्चे क्या होते हैं, वो उनको और कॉपी पेन या फिर कुछ भी पकड़ा दिया जाए तो वो लाइंस ड्रॉ करने लगते हैं या फिर कुछ भी लिखना स्टार्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले क्या आएगा, अब उसके बाद पढ़ने बोलने के बाद लिखना आएगा। तो लिखना किस नंबर पे, थर्ड पे। लिखने के बाद वो पढ़ना सीखता है, तो पढ़ना हमारा लास्ट ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि 1 2 4 3 1। तो 2 4 3 1 हमारे बी ऑप्शन में आ रहा है, तो इसलिए B is the right answer. अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड पर। इसमें कहा गया है शब्दों को सार्थक क्रम में लिखिए। पहला है खिड़की, सेकंड नींव, थर्ड फर्श, फोर्थ रोशनदान, फिफ्थ छत। ए ऑप्शन आपका दिया गया 3 2 1 4 5, बी 2 3 1 4 5, सी 1 2 3 4 5, डी 3 1 2 4 5। तो सबसे पहले बताइए कि कौन सी चीज़ पहले आएगी, यानी कि कौन सा शब्द पहले आएगा। तो हम जानते हैं कि अगर कोई प्लॉट होता है या फिर कोई ज़मीन होती है, अपना घर बनवाते हैं, तो सबसे पहले उसके लिए क्या किया जाता है, तो हमें पता है किसी भी चीज़ की सबसे पहले नींव रखी जाती है, यानी कि नींव हमारे किस ऑप्शन में आ रहा है, सेकेंड वाले में, मतलब नींव किस नंबर पे, सेकेंड नंबर। तो हम, हम क्या करेंगे, सबसे पहला लेटर ले लेंगे, सबसे पहला वर्ड लेंगे हम सेकेंड वाला नींव। तो नींव हमारे किस ऑप्शन में आ रहा है, यानी कि बी ऑप्शन में आ रहा है, तो हमें और चेक करने की नीड ही नहीं है। ये हो गया एक स्मार्ट तरीका। अगर आपको और भी कई ऑप्शन दिए जाते हैं तो नींव के बाद क्या आता, तो हम जानते हैं नींव के बाद क्या आएगा, फर्श आएगा। फर्श के बाद क्या रखा जाएगा, खिड़की, देन रोशनदान, रोशनदान के बाद आपकी छत रखी जाएगी। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, हमारा B is the right answer. ये होता है एलिमिनेशन प्रोसेस। एंड हम आते हैं अपने थर्ड नंबर क्वेश्चन पर, जो कि आप स्क्रीन पर, इसमें कहा गया सार्थक क्रम होगा। पहला इलाज, सेकंड है डॉक्टर, थर्ड रोग, फोर्थ निदान, फिफ्थ औषधि। ए ऑप्शन आपको दिया गया है three two one five four, B two four three five one, C four three two five one, D four two three five one. इनमें से कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा? तो हमें पता है कि सबसे पहले अगर हमको कौन सी चीज़ होगी जो हम इन सब चीज़ का यूज़ करेंगे, तो हमें पता है जब हमें कोई रोग होता है तभी हम क्या करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, इलाज करवाते हैं, औषधि लेते हैं, देन उसका क्या होता है, निदान हो जाता है। तो सबसे पहले हमारे पास क्या आएगा, थर्ड नंबर रोग। तो रोग हमारे किस ऑप्शन में दिख रहा है, second third number, third word किस ऑप्शन में आ रहा है, ए ऑप्शन में आ रहा है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, हमारा थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर मान लीजिए और नम ऑप्शंस में थर्ड पहले आ रहा होता तो हम क्या करते, तो हमें पता है रोग के बाद क्या होगा, जब रोग होगा तो उसके बाद हम क्या करेंगे, रोग अगर हमें कोई बीमारी होती है सबसे पहले हम क्या करते हैं, उसके बाद जब हमें पता चल गया कि हमें ये रोग है तो हम डॉक्टर के पास जाएंगे, देन डॉक्टर सेकेंड नंबर पे आ गया। डॉक्टर के बाद हम क्या करते हैं, इलाज करवाते हैं, उसका इलाज थर्ड नंबर पे आ जाएगा। इलाज के बाद वो क्या करता है, इलाज करता है और उसमें हमें क्या देता है, औषधियाँ, यानी कि हमें दवाइयाँ देता है। उस दवाइयों को हम खाते हैं, देन हमारा रोग सही हो जाता है, निदान हो जाता है। यानी कि three two one five four जो कि हमारे ए ऑप्शन में है, तो इज द राइट आंसर. वो था स्मार्ट तरीका कि आपने देख लिया थर्ड किसी और ऑप्शन में नहीं है तो आगे आपने चेक नहीं किया। अब हम आते हैं अपने next question, question number four जो कि आपकी स्क्रीन पर है। तो आप देख रहे हैं फोर्थ क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। इसमें कहा गया है फर्स्ट बीज, सेकंड आपका पौधा, थ्री अंकुरण, फोर्थ भ्रूण, फाइव नंबर है आपका फूल, सिक्स है फल। तो ए ऑप्शन होगा one four three two five six, B six five four three one two, C one five six four two three, D one five three four two six. इनमें से कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा? तो सबसे पहले हमें पता है अगर हमें कोई पौधा या फिर कुछ उगाना होता है सबसे पहले उसका हम क्या करते हैं, बीज डालते हैं। तो बीज हमारे किस ऑप्शन में आ रहा है, एक में, तो इससे हमारा बी वाला एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि ए ऑप्शन में पहला वन है शब्द और डी ऑप्शन में भी है, यानी कि बी वाला ऑप्शन हमारा एलिमिनेट हो गया। अब हम आगे करते हैं, बीज के बाद क्या होता है, बीज के बाद हम जानते हैं कि फिर वो भ्रूण बनता है, भ्रूण यानी कि फोर्थ ऑप्शन में है। फिर भ्रूण के बाद क्या होगा, उसका अंकुरण होगा, अंकुरण होगा यानी कि थर्ड ऑप्शन। अंकुरण के बाद क्या होगा, वो पौधा बनेगा, पौधे के बाद फूल निकलेंगे, फूल के बाद वो फल देगा, यानी कि सिक्स। तो one four three two five six तो हमारे केस में ऑप्शन में आ रहा था ए ऑप्शन में। चाहते तो हमने जब फोर्थ चूज कर लिया था वर्ड तो हम चेक कर लेते तो हमारा सी और डी ऑप्शन भी एलिमिनेट हो जाता, तो हमको इतना लंबा चेक करने की नीड नहीं थी और हमारा टाइम बच जाता। तो हमारा ए ऑप्शन करेक्ट हो चुका है। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ पर जो कि स्क्रीन पर है। इसमें कहा गया है फर्स्ट है मेढक, इसको भी आपको सार्थक क्रम में लगाना है सेंस के अकॉर्डिंग। पहला मेढक, सेकंड है उकाऊ ईगल, थर्ड टिड्डा, चौथा है सांप, पांचवा है घास। यानी कि ए ऑप्शन होगा three four two five one, B one three five two four, C five three one four two, D five three four two one. तो हम देखेंगे इनमें से कौन आपको दिख रहा होगा एक दूसरे के भोजन दिख रहे हैं, यानी कि कौन किसका भोजन यहाँ पे बन रहा है। तो हमें पता है घास, सबसे पहले हमारा क्या आ जाएगा घास, तो अगर हम देखें फिफ्थ नंबर पहले आएगा तो हमारा ए और बी ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। अब हमें चेक करना है सी और डी में। तो हमें पता है घास, घास को कौन खाता है? घास को टिड्डा खाता है, तो टिड्डा हमारा सेकेंड ऑप्शन आ जाएगा, टिड्डा दोनों में है। फिर टिड्डे को कौन खाता है? टिड्डे को मेढक खाता है, यानी कि हमें इससे पता चल गया कि ए सी वाला ऑप्शन होना चाहिए, लेकिन हमें पता होना चाहिए कौन किसको खाता है। तो हमें पता चल गया कि क्या था, घास को उसको कौन खा रहा था? घास को टिड्डा खा रहा था। टिड्डा को कौन खा रहा है? मेढक। मेढक को कौन खा रहा है? सांप। और सांप को कौन खा रहा है? उकाऊ, यानी कि ईगल। तो सांप कौन से ऑप्शन में है? सांप है आपका फोर्थ, देन लास्ट सेकेंड हो जाएगा, यानी कि five three one four two C option is the right answer. अब हम आते हैं अपने आज के सीरीज के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो कि सीरीज स्क्रीन पर आपकी आ चुका है। इसमें कहा गया है इसको भी आपको सार्थक क्रम में अरेंज करना है। पहला है महाविद्यालय, सेकंड है शिशु, थर्ड बच्चा, फोर्थ विद्यालय, पांचवा युवा। ए ऑप्शन है two four three one five, B two three four one five, C two four three five one, D two three four five one. कौन सा हमारा करेक्ट हो जाएगा? तो सबसे पहले हमें पता है कोई बच्चा जो होता है सबसे पहले वो क्या होता है? शिशु होता है, यानी कि सेकेंड ऑप्शन। तो सेकेंड ऑप्शन ऑलमोस्ट सब में है, तो इसलिए इसको ऑप्शंस को आप एलिमिनेट नहीं कर सकते। अब हम देखते हैं शिशु क्या होता है। जब थोड़ा सा वो बड़ा होता है, यानी कि वो बच्चा बनता है, टू थ्री, तो इससे आपका क्या हो गया, ए और सी वाला ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया। अब शिशु बच्चा बना, बच्चे के बाद जब बनता है वो कहाँ जाता है? विद्यालय, विद्यार्जन करने के लिए, फोर्थ ऑप्शन। फिर इससे हमें पता चल गया कि हमारा बी और डी में दोनों फोर्थ पे आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, विद्यालय पहुंच गया, उसके बाद वो क्या बनता है, युवा होता है, युवा यानी कि फिफ्थ नंबर। तो इससे हमारा फिर वो युवा बनेगा, युवा जब बन जाएगा तो वो महाविद्यालय में पढ़ने जाएगा, यानी कि फर्स्ट। तो two three four five one किस क्रम में कौन सा ऑप्शन है, हमने चेक किया कि ये डी ऑप्शन में है, तो D is the right answer. तो ये थे आज की सीरीज़ के हमारे कुछ क्वेश्चंस, जो कि आपको इसको सेंस के अकॉर्डिंग लगाना था। पिछली क्लास में हम लोगों ने अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में अरेंज किया था, इसको हमें अपने खुद के सेंस के अकॉर्डिंग सॉल्व करना है और उनको सार्थक क्रम में लगाना है। आई होप आपको मेरी क्लास अच्छी लगी हो। इस टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिएगा। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और आप इस टाइप के क्वेश्चंस की और प्रैक्टिस कीजिएगा ताकि आपको नॉलेज हो जाए कि कौन सी चीज़ पहले आएगी, कौन सी बात होगी, क्योंकि आप जितने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतना आपका सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा होगा। Thank you class.